उधारण उन्निस केंद्र ओव वाले व्रित पर एक बाहे बिंदु टी से दो स्पर्श रेखाएं टीपी तथा टीक्यू खीची गई है सिद्ध किजिए कि कोण पी टीक्यू बराबर दो गुणा कोण ओपीक्यू है हल माना कोण पी टीक्यू बराबर थीटा हमने से मान लिया थीटा अब हम यह कह सकते हैं कि दी गई आकरती में पी टी बराबर टीक्यू है हमने प्रमे का प्रयोग किया है कि बाह बिंदू से वृत पर खीची गई इस पर श्रेखाओ की लंबाई बराबर होती है हमारा यहां बाह बिंदू जो है टी है और इस पर श्रेखा जो है टी पी और टीक्यू है जो की बराबर होंगी इसलिए हमने प्रमे से यह ज्याद किया कि पी टी और टीक्यू बराबर है बाह बिंदू से वृत पर खीची गई इस पर श्रेखाओ की लंबाई बराबर होती है अतहां त्रिभुज टी पी क्यू एक सम दी बाहू त्रिभुज है जिसमें कोन टी पी क्यू धन कोन टी क्यू पी बराबर 180 अंश रिन थीटा क्योंकि हम जानते हैं कि त्रिभुज की अंता कोनों का योग 180 अंश होता है यहाँ पे हमने त्रिभुज के दो भुजाओं का योग बराबर 180 अंश रिन त्रिभुज की तीसरी भुजा लिखा है तीसरा त्रिभुज की का तीसरा कोन लिखा है इसे लिए कोन टी पी क्यू बराबर कोन टी क्यू पी बराबर एक बटा दो एक स्वासियंश रिन थीटा यहाँ पे कोन टी पी क्यू और कोन टी क्यू पी दोनों बराबर है संबाहू तिभुज के दो कोन बराबर होंगे इसलिए इसमें एक स्वासियंश रिन थीटा को हमने आधा कर दिया है कोन टी क्यू के लिए या बराबर कोन टी क्यू पी के लिए अब हम यह कह सकते हैं कि कोन टी पी क्यू का जो मान है उसको हम लिख सकते हैं कोश्टा कोलेंगे तो एक स्वासि बटा दो बराबर नब्य अंश रिन एक बटा दो थीटा यहां पर हमने कोन टी पी क्यू कमान नब्य अंश रिन एक बटा दो थीटा ग्याद किया चुकि हम जानते हैं कि वृत की स्पश रिख पर स्पश बिन्दू से जाने वाली तिज्या लंब होती है इसलिए कोन ओ पी टी बराबर नब्य अंश है हमने यहां पर प्रमय का प्रयोग क्या व्रिष्ट की स्पाश रिखा पर स्पाश बिंदु से जाने वाली तिज्या लंब होती है यहां पर हमने कोन ओ पी टी को नभ्याज बताया इस तरह से हम देखते है कि कोन ओ पी क्यू बराबर कोन ओ पी टी रिन कोन टी पी क्यू हमने यहां पर ओ पी जो क्यू है जो हमारा कोन जो छोटा कोन है उसको हमने कोन ओ पी टी पूर्ण कोन में से कोन टी पी क्यू को घटाया जो की कोन ओ पी क्यू के बराबर होंगा अब हम OPT का मान हमने 90 लिखा है निका ग्याद किया है तो यह 90 लिखे हमने और RID उसी तरह से TPQ का मान हमने 90 रिड एक बटा दो थीटा है इसे हम कोष्टक में लिख लेते हैं 90 रिड एक बटा दो थीटा कोष्टक को खोलेंगे तो 90 रिड नबवे अंश जो की शुन्य हो जाएगा और रिड एक बटा दो थीटा से गुणा करेंगे तो धन हो जाएगा धन एक बटा दो थीटा इस तरह से हम ने ज्याद किया कि एक बटा दो थीटा का मान जो है वो कोण थीटा का मान हमने कोण पी टी क्यों माना है तो थीटा के स्थान पर हम कोण पी टी क्यों रख लेते हैं तो हमारे पास प्राप्त हुआ एक बटा दो कोण पी टी क्यों अतहां जब हम यहाँ पे यह दो का तीरिया गुणा करेंगे इस पर यहाँ पे हमने कोण ओ पी यू बराबर एक बटा दो कोण पी टी क्यों किया है तीरिया गुणा करने पर हमें प्राप्त होंगा कोण पी टी यू बराबर दो गुणा कोण ओ पी यू यही हमें सिद्ध करना था यह सिद्ध हुआ इस तरह से यही सुधारन का हल होगा